तो यह डोज हो सकता है थोड़ा सा हेवी लगे आपको बट मेक शूर जहां पर हमें फोकस करना होगा वो होगा एक पर्टिकुलर एरिया जहां पर मेंली जीन्स अपना रोल प्ले करेंगे तो जीन्स देरा लाइक देर सो मैनी जीन्स सारी जीन्स को याद नहीं करना है बट य जीन्स को याद करना होगा उनका भी नाम में मैंशन कर दोंगी और जिसे आप नॉर्मल स्किप करना चाहें उसे आप स्किप कर सकते हैं तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो एक बेसिक अगर हम फटलाइजिशन से शूरू करते हैं तो ड्रॉसोफिला में भी एगन विल भी ऑफमीशन ओफ ऐसाइगोड साइगोड से एंब्रीयो बने गांशन बने गांशन यह एक और रॉसफिला ऑंके इसकी बादी में टोटल तीन रिजेंट पाए जाते हैं पहला डीजन होता है हेड रीजन यह वाला डीजन हैं डीजन में इसके पास मौत देखा जाए नेक्स्ट होता है ठराशिक सग्में ठरस गंट यह वला प्रशिन होता है जहां पे तीन थराशिक segment होते हैं T1, T2, T3. तीनों segment में one pair of leg common रहता है. लेकिन T2 segment में one pair of leg के साथ one pair of wings होता है and T3 segment में one pair of leg के साथ one pair of hall tear होता है. तो ये difference को आप याद रखेगा. And the third segment will be the abdomen segment जो कि जहां पर में लिए आपको abdomen देखने को मिल रहा है. तो ये तीनों segment अगर याद रहें तो आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो कि सारी की सारी कहानी चलेगी कैसे. तो यहां प्याँ जाती है genes का role ठीक है? कि अगर हम शुरू करें जहां से that is zygote का formation हो है वहां से लेकर complete drosophila के development तक तो ये सारी की सारी genes से हाँ पर काम करती है. ये आप देख सकते हैं total five classes of genes हैं. एक का नाम है maternal genes, then gap genes हो गई, after that pair rule genes, segment polarity genes and homeotic selectors genes. ये हो गई पांच type की genes. लेकिन इन genes को actual में हम ऐसे divide नहीं करते हैं. ये कुछ इस तरीके से divide होते हैं total तीन classes में. यानि maternal genes अलग से रहेंगी. Zygotic genes, maternal genes का मतलब क्या होता है? ये before fertilization, before fertilization भी ये express हो जाती हैं. लेकिन mainly mRNA form में रहती हैं. protein form में चेंजनी होती हैं. Zygotic genes तब तक नहीं activate होंगी, जब तक zygote नहीं बनता है. जबकि maternal genes पहले से ही express होकर present रहती हैं. तो Zygotic genes में तीन टाइप पाई जाते हैं, that is Gap genes, Pair Rule genes and Segment Volatility genes. And the third category is the Homeotic Selector genes. इनी को हमने यहाँ पे इस तरीके से प्रेजन किया हैं. अगर एक बर नाम की हम बात करते हैं, पहले में नाम आपको एके करके, प्रेंशियेट करके दिखा देती हूं. And after that, we will switch to the functioning of these genes. मैटनल जीन्स की बात करें तो यहाँ पे आपको बाइकोईड, हंच बैक, नानो, स्कॉडल, टॉर्स, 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 तॉर्स, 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 यह कुछ जीन्स के नाम हैं. इतने ही नहीं हैं, मैटनल जीन्स, और भी बहुत सारे मैटनल जीन्स हैं. यह कुछ यहाँ पे मेजर तॉर से देखा जाएगा. गाप जीन्स की बात करें तो, कुरूपल, निप्स, जाइंट, हंच बैक, टेलेस, हंच बीन, सबटन हैड, एंप्टी, स्पेरिकल्स, और और्थो देंटिकल्स. यह हो गई गाप जीन्स. पेरूल जीन्स में चली आती हैं, हैरी, इवन, स्किप, रंट, फूसी, ट्राजू और स्किप, स्लॉपी, पेर्ड, पेर्ड. सेग्मेंट पॉलाइटी जीन्स इस लाइक, विंगलेस, क्यूबिटर, इंट्रॉप्टर, स्पास्ट, इंग्लेल्ड, हैजोग, आर्माडीलो, गूस्बेरी, फूस्बेरी, फूस्ट, पैंगोलीन. होमियोटिक सेलेक्टिज जी इस लाइटील में नहीं जाना है, अगर आप इसको देख के भी रख लो तो कभी अकर कुश्चन आ तो आपको यह लगा कि हाँ पूच के आदिया है, मैं आपको बताते हूं कि जीन्स काम कहां कहां करती है, आज वल आपको यह भी बताते हूं कि किसको याद रखना है, मैं मैटनल जीन के केस में आपको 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 मैटनल जीन के मामले में आपको मैटनल जीन के केस में आपको मैटनल जीन के केस में आपको पेरूल जीन्स के मामले में आप जो है इवन स्किब्ड और फूसी ट्राजू याद रख सकते हैं सेग्मेंट पुलाइटी जीन्स के मामले में विंगलेस हो सकता है पैच इंग्रेल्ड है जोग आर्माडीलो ठीक है और होमियोटिक सेलेक्टर जीन्स के जिए ज़ीन्स के बारे में आपको इंफ़र्मेशन वैसे भी जगादा नहीं मेंदें काम कीसे करते हैं तो देखें जरा सा मैं आप समझाने की कोशिश करती हूं मैटनल जो जेंस होते हैं उनका मेली काम क्या होता है कि एंटीरीर पोस्टीर एकसे बनाना है, यानि कहां से मौट बने Chancellor मेली मैटनल जींस उसी में इनवाल होता है कौन सा डॉर्च बनेगा यह सारा त्रहला काम करने हैं मैटनल जींस काम करती हैं गाप जीन्स क्या करती है गाप जीन्स इनिशल टाइम में देखिए बॉडी का सेगमेंटेशन बनाती है यानि यह देखिए स्टार्टिंग में ही बॉडी की डॉसोफिला की बॉडी सेगमेंटेड फॉर्म में डिवाइड़ है तो जो स्टार्टिंग का सेगमेंट्स होता है वो gap genes बनाती हैं, अपने अपने expression के थूँ, थर्ड आती है pair rule genes, pair rule genes क्या करती हैं, यह जो roughly segments divide हो रखा है ना, इनको 14 para segments में divide कर देती है totally यहां पे आपको 14 para segments देखने को मिलेंगे, उन 14 para segments को actual में access देने का काम करता है, यह पोलाइटी देने का काम करती है, segment polarity gene, यानि अगर मैं एक para segment को ऐसे बनाऊं, यानि अगर मैं यह blue वाले को इधर पे zoom करके दिखाऊं तो यह कुछ ऐसा दिखेगा आपको, राइट, तो यह जो यहां पे बना है, this is a para segment, तो इसका अपना भी तो interior and posterior होगा, तो एक-एक para segment, oblique segments का interior, posterior decide करने का काम करती है, segment polarity genes लास्ट आता है क्या, कि यह सारे के सारे para segments को very obvious, एक identity मिलेगी, जिसे यहां segment polarity gene ने हर एक को अपना-पना direction दे दिया, polarity दे दिया, इसके बाद हमियोटिक selector gene आती है, वो क्या करती है, वो हर एक selector genes का activation हो जाता है, उस stage तक, जो drosophylla है, उसकी body में आपको wings देखने को मिलेगा, mouth, abdomen, hall tear, सब कुछ बना हुआ देखने को मिलेगा, तो यह किसकी वज़े से होता है, that is, homeotic selector या homeotic genes की वज़े से होता है, यह एक rough basis पर आपने देखा कि यह काम कैसे करती है, ओके, अब बात करते हैं, एंटियर posterior axis का formation कैसे होता है, तो सबसे पहले एक basic जानना जरूरी होता है, suppose कीजे, this is a drosophylla, ओके, लेकिं drosophylla starting से ही तो ऐसे होता नहीं, fertilization हुआ और मानिजे, this is a drosophylla body, तो यह बनेगा anterior, यह बनेगा posterior, या एंटियर वाला area अक्सर जो है mouth, mouth में या head में form होता है, mouth आप कह सकते हो, या फिर head कह सकते हो, ठीक है, and posterior वाला area tail में form होता है, तो देखा यह जाता है, actual में, जो o site है, o site का भी दो area होता है, o site का that is your posterior होता है, and anterior होता है, तो अगर हम बात करें before fertilization की, जब तक fertilization हो है, तब की बात करें, तो o site के posterior area में nanos mRNA, nanos mRNA store होता है, ठीक है, और anterior area में bicoid mRNA stored होता है, यह कब की बात हो रही है, यह हो की before fertilization की, ठीक है, अभी तक fertilization हो नहीं है, लेकिन उसके बात क्या होता है, उसके बात होता है, उसके बात हो जाता है, यानि हम यहाँ पे एक sperm का picture बढ़ा देते हैं, ताकि आपको समझ में आ जाए, कि अब होआ है fertilization, ठीक है, fertilization के बात क्या होता है, that is, nanos mRNA जो है, nanos protein में change हो जाता है अब area भी आप देख सकते हैं, anterior area में bicoid protein है, अब अगर इसको बनाना चाहें, तो यह कुछ इस तरीके से आपको देखने में नजर आएंगे, यह रहा overall drosophila का body, एक major तरीके से इसलिए बनानी ताकि आप अच्छे से समझ पाएं सारी बातों को तो यह रही drosophila की body, यह रहा anterior area, यह रहा posterior area अगर मैं यहाँ पर कहूं कि bicoid का concentration कैसे बना हुआ है, तो यह कुछ ऐसे बना हुआ है यह because bicoid एक morphogen होता है, तो morphogen अपना gradient बनाता है, gradient का मतलब हो गया कि कहां पर उसका concentration high रहेगा, कहां पर low रहेगा, तो यह इसमें बना दिया bicoid का concentration this is a bicoid concentration, तो अगर आप यहाँ पर देखते हैं, तो very obvious इस area में bicoid बहुत जादा high है BCD लिख देते हैं, बहुत जादा high है, तो यह वाला area क्या करता है, यह वाला area head में convert हो जाता है यानि interior area में head बनेगा very obvious और जहाँ पर bicoid का concentration बहुत जादा होता है, वो वाला area क्या हो जाता है, head में convert हो जाता है ठीक है similarly जहां पर concentration moderate रहता है जिसे यहां पर concentration क्या है that is bicoid का concentration bcd moderate amount में रहता है यह वाला area बन जाता है thorax ओके और अगर हम बात करते हैं nanos की तो nanos का concentration कुछ यहां पर देखा जाता है जो posterior area है और यह वाले area में that is high nanos होता है high nanos तो वो बन जाता है that is abdomen ओके तो देखने को यह मिलता है यह तो हो गई बात किस की that is the nanos and bicoid की लेकिन क्या सिर्फ इतने ही gene है कोई और gene नहीं है बिल्कुल और भी बहुत से gene है जिसे कि अगर हम बात करते हैं before fertilization की तो you can see here कि mRNA की अगर हम बात करते हैं तो bicoid mRNA fertilization से पहले anterior area में आकर store हो चुका है nanos posterior area में आकर store हो चुका है लेकिन साथ ही साथ hunchback and cordon नाम की भी genes होते हैं जो की maternal genes कहलाते हैं इनका expression throughout the oocyte एक दम uniform रहता है आप देख सकते हैं एक दम uniform लेकिन after fertilization क्या होता है after fertilization यह सारे के सारे mRNA प्रोटीन में बदल जाते हैं प्रोटीन में बदलने के बाद bicoid का concentration highest रहता है कहाँ पर anterior में लोःस्ट रहता है पोस्टीर में similarly, nano's concentration highest रहता है, posterior में, lowest रहता है anterior में, लेकिन जो hunchback था, जिसका concentration uniform था, जब वो mRNA फर्म में था, अब उसका concentration कहाँ ज़्यादा हो जाता है, that is anterior एरिया में ज़्यादा हो जाता है, posterior एरिया में वो नहीं रहता है, जब ही caudal की हम बात करते हैं, to caudal का concentration, posterior एरिया में होता है because यहां जो बाइकॉइड है वोके बी-सी डी जो है बी-सी डी का दो काम होता है पहला हंच बैक जो होता है एच बी हंच बैक का एक्टिवेशन करवाता है इसलिए हंच बैक एंटियर एरिया में साद देखा जाला बिकॉज बाइकॉइड भी वहाँ पे जादा है और बाइकॉइड साथ-साथ में क्या करता है कॉडल के एक्सप्रेशन को एंटियर एरिया में रोक देता है ठीक है similarly अगर हम बात करते हैं that is your nanos की तो nanos जब पोस्टियर एरिया में एक्सप्रेशन होता है तो वो क्या करता है उस एरिया में हंच बैक के एक्सप्रेशन को रोक देता है और हैंस हंच बैक का कंसेंटेशन आपको एंटियर एरिया में देख रहे हैं कि यह क्या है यह है एंटियर एरिया में एक्सप्रेशन और यह है पोस्टियर एरिया में एक्सप्रेशन इसलिए हंच बैक जो है वहाँ पे काम नहीं कर पाता है तैस पोस्टियर एरिया में काम तो यह हो गया मतलब यहां पर हमने कुछ जीन देख लिया जो मेजर रूल प्ले करती है जीन उसके लिए हम सिर्फ वाइकॉइड और नानोस को कंसीडर कर सकते हैं अगर आपको और अच्छे से कंसीडर करना है तो आप जहां जहां पर वाइकॉइड प्रेजेंट है वहां वह प किया तो यहां पर वहीं कों वहां बेलकुल वैसा ही कंसेंटेशन हांच बाइक का भी कंसफिडर कर सकते हैं लेकिन एक के तरंनेट तो को एक्स्प्रेस करती हैं यानि हैड वे टेल वाला टर्मिनल एंड टेल वाला टर्मिन और और इस जीन को हम कहते हैं, that is your torso gene, torso gene, torso का काम क्या होता है, अगर हम बात करें यहाँ पर, case की, torso का काम क्या है, torso का काम होता है, that is your tail banana, जिसे हम telson कहते हैं, developmental biology की भाशा में, और या फिर यह, that is your face banana, जिसे हम बोलते हैं, acron, okay, लेकिन torso की भी एक specificity है, कि torso जब, torso जब bicoid के साथ रहता है, okay, torso जब bicoid के साथ रहता है, BCD के साथ रहता है, यह case 1 है, यह तब ही acron बनाता है, अगर torso bicoid के साथ नहीं है, या अकेला है, या किसी और के साथ है, तब क्या करेगा, तब यह कुछ भी कर लो, यह tail ही बनाएगा, मतलब face बनाने का सिर्फ एक ही condition है, that torso need bicoid with it, क्योंकि यहाँ पे देखिए bicoid का expression अगर इस वाले area में अगर आप देखते हैं, तो bicoid के साथ साथ टorso express कर रहा है, तब ही इस वाले area में क्या बनेगा, यह वाला area आगे चलके face में convert हो जाएगा, और यह जो dumb terminal वाला area है, यह tail में convert हो जाएगा, ओके, और इस डंग से सारी के सारी चीज़े काम करती हैं, तो torso का case आपको अच्छे से याद रखना है, एकरॉन नहीं बनाएगा, अब यहीं से आते हैं कुछ mutation cases, जहां से CSIR question, sorry, gate question पूशता है, पहला mutation case है, अगर BCD mutant है, BCD mutant, यानि bicoid present नहीं है, और हमको पता है bicoid कहां रहता है, anterior area में रहता है, तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे no head, no head, यानि सीधी सी बात है, अगर bicoid नहीं है, तो very obvious क्या होगा, यहां पे, यहां पे that is your tail बनेगा, इधर भी tail बनेगा, और यहां पे क्या बनेगा, बीच में abdomen बन जाएगा, तो यह है detail phenotype अगर हम कहें, तो यह mutant जिसके पास कोई head नहीं बनेगा, उसका, उसका एक general basis पे, अगर detail version में कहें कि इसका phenotype क्या होगा, तो हम इसे बोलेंगे tail, abdomen, tail, या फिर हम इसे two tail phenotype भी कह सकते हैं, two tail mutant भी कह सकते हैं, या फिर no head कहके भी हम बुला सकते हैं, दो तिन तरीके हैं, एक ही mutant को बुलाने के, second आता है, अगर nanos का mutation हो गया, nanos mutant, nanos mutant हो गया, तो no abdomen, सीधी सी बात, चीक है, third, अगर यहाँ पे, torso का mutation हो गया, तो, torso का mutation हो गया, तो very obvious, no tail and ackron, right, fourth mutation, अगर हमने wild type drosophila के अंदर, middle में bicoid add कर दिया, तब क्या होगा, तो very obvious, इस particular mutant को हम कहते हैं, head in the middle, ठीक है, एक एक यह चीज करते हैं, wait a minute, यहाँ पे हम wild type ना लेके, हम इसको bcd mutant, bcd minus ले ले लेते हैं, जिसमें पहले से bcd नहीं था, हमने क्या किया, यानि वो bcd mutant था, वो particular drosophila, हमने जो है bcd को middle में डाल दिया, तो क्या हो जाएगा, head middle में हो जाएगा, अब अगर हम इसको diagramatically अगर देखना चाहें, क्योंकि कुछ-कुछ complex चीज होते हैं, जिसको diagramatically देखना जरूरी होता है, माल लीजिए, this is a drosophila, ठीक है, तो क्या होगा, यहाँ पर हमने beach में bicoid को डाला है, beach में bicoid को डालने का मतलब यह हो गया, कि bicoid का concentration कुछ ऐसे जाएगा, तो कि morphogen ऐसे ही concentration में काम करते हैं, और bicoid is a morphogen, यानि a kind of a signaling molecule जो की diffuse हो सकता है, जिसकी वजह से BCD की वेसे यहां beach में, howiest concentration होगा, तो यहां पे head बन जाएगा, यहां भी moderate concentration होने की वजह से यहां भी बन जाएगा thorax, और यह वाले area में क्या होगा? as because यहां तक BCD पहुंच नहीं पाया तो यहां पे जो टॉर्सो रहेगा उसको BCD मिलेगा नहीं जिसकी वएसे वो यहां पे टेल बनाएगा फेस नहीं बना पाएगा और यहां पे नानो वाला एडिया थोड़ा सा कॉंस्ट्रिक्ट हो जाएगा और as a result of that यहां बनेगा और यहां का जो टॉर्सो है वो क्या करेगा वो इधर का टेल बना देगा तो अगर में कहूं डीटेल में बताएगा इस फिनो टाइप का फिनो टाइप का ओवराल अफ लाइक ओवराल कैसा रहेगा यह देखने में तो आप तो एक तो इसका नाम हो गया head in the middle ठ लेकिन डीटेल में कहें कि यह कैसा रहेगा तो यह कुछ ऐसा रहेगा tail, thorax, head, thorax, abdomen, tail तो यह भी two-tail फिनो टाइप में सांसात में यह क्या होगा head in the middle, okay बगर फिफ्ट मिटेशन के अगर हम बात करते हैं तो मान लीजिए हमने क्या किया है बाइकॉइड को posterior में भी आड़ कर दिया है make sure जब question आपको मिलता है तो जरूरी नहीं कि वो आपको mention करें कि यह इस particular embryo में पहले से भी bicoid है that is well understood कि इसमें bicoid पहले से भी है क्योंकि कुछ mention नहीं किया है अगर यह एक bicoid mutant होता और तब bicoid आप posterior में आड़ करतें तब का एक अलग phenotype होता है लेकिन अगर बोला जाए कि bicoid आड़ किया है तो वो चीज यहाँ पर समझ जानी है कि यहाँ पर यह bicoid mutant है already और इतनी specific तरीके से आपसे ना gate ना CSR कोई question नहीं पुछता है वो directly बोल देगा bicoid आड़ किया है तो वहाँ पर दिमाग खुछ चलाना परता है यानि यहाँ पर mutant की बात हो रही है सॉरी यहाँ पर एक wild type की बात हो रही है कैसे wild type जिसके अंदर bicoid पहले से ही है और अगर bicoid पहले से ही है यानि anterior area में bicoid आलरेड है posterior में हमने डाल दिया है तो यहाँ पर two head phenotype हो जाएगा ओके दो head बन जाएगे इस mutant में अब अगर मैं इसको और थोड़ा detail में बताना चाहूँ कि यह head कैसे बनेगा तो जरा सा हम यहाँ पर बना के देख लेते बिगाउस बिना आप बनाए तो आप लोग के सरीका होता है कि आप जो है concentration gradient बना लीजिए पूरी problem ही solve हो जाएगे यूदि जब concentration gradient आप बनाते हैं तो आपको समझ में आता है कि वो कहां कहां पर express हो रहा होगा ठीक है यह हो गया concentration gradient very obvious यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर बन जाएगा head ठीक है हो जाएगा यहाँ बन जाएगा a crown जिसे हम बोलते हैं face तो यह two face phenotype भी हो गया two head तो है ही two face भी बन जाएगे इसको तो ज़रूरी नहीं है कि हमेशा आपसे two head phenotype करके ही question पूछा जाए two face phenotype भी बोला जा सकता है लेकिन बात तो एक ही होगे कि अगर head पे ही तो face area भी होता है right अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे moderate concentration होगा BCD का और आपको पता है moderate concentration thorax बनाता है right तो यहाँ बन जाएगा thorax और यह BCD होने कारण क्या होता है कि nanos का concentration कहीं middle में shift हो जाता है इसलिए abdomen चला आता है middle में तो यह अगर मैं detail में कहना चाहूं कि यह phenotype कैसा होगा तो यह कुछ ऐसा होगा echron, head, thorax, abdomen, thorax, head, echron यह है detail mutant का phenotype यह detail basis पे अगर हम बात करें तब यह phenotype हो गया तो यह सब के सब detail है लेकिन अगर shortcut में पूछेगा तो ऐसा पूछेगा long cut में पूछेगा, बहुत detail में बूला जाए तो ऐसे बूलेगा आपको दोनों पता होना चाहिए यहाँ कि अगर आप mutation पढ़ रहे हो और कुछ नहीं पता है और गलती से भी detail basis पे पूछ दिया तो आप वहाँ पे फंस जाओगे यहाँ पे six mutation case आता है कि माल लेजिए BCD mutant है ठीक है? और तब आपने BCD को posterior में डाला है तब क्या होगा? तब यहाँ पे head जो है posterior area में बनेगा head in posterior ठीक है? इस ढंक से यहाँ हमने six mutation case देख लिया I hope यह mutation case आपको clear हो गया होगा यहाँ पे मैंने Gilbert के 12th edition से भी आपको सारी चीज़ा समझाने की कोशिश की है आप देख सकते हैं इसको समझने में I think और अच्छे से अब आपको आसानी हो जागी because मैंने आपको बना के भी बता दिया कि यह mutant कैसे कैसे काम करते हैं next हम बात करते हैं यह तो गया anterior posterior axis की anterior axis किसकी वज़े से बनता है अगर हम sum up करना चाहें यहाँ पे की anterior axis किसकी वज़े से बनता है तो anterior axis को बनाने में जो primary role निभाता है that is a bicoid ठीक है bicoid and जो यहाँ पे that is posterior area बनाने में help करता है उसे हम कह सकते हैं that is nanos fine bicoid के अगर हम बात करें तो इसका अगर highest concentration है high concentration है तो यह बनाएगा head moderate concentration है तो यह बनाएगा thorax और nanos का तो भाई एक ही है कि यह क्या बनाएगा यह बनाएगा abdomen इसलिए जब इनमें mutation होता है तो mutation में भी यह सारी की सारी चीज़े absent हो जाती है तो अगर आप drosophila को देखते हैं यहाँ पे यह रहा drosophila तो यह रहा इसका head section area ठीक है यह रहा इसका thorax area और यह रहा इसका abdomen area तो आपको पता है यहाँ पे BCD का highest concentration, यहाँ पे OK OK concentration, यहाँ पे nanos का highest concentration fine ओके तो यह दो वे anterior posterior की कहानी की हमें पता चल गया कि कहां से head area बनेगा कहां से tail area बनेगा सीधी सी बात कहें तो सिर्फ इतना ही काम होता है anterior posterior axis का पता करवाना next आता है dorsal vental axis dorsal vental axis क्या करता है यह आपको बताता है कि कौन सा area drosophila का that is back बनेगा और कौन सा area that is front बनेगा या vental area बनेगा ठीक है तो यह रहा fine यह रहा, तो यह रहा dorsal area यह रहा anterior यह रहा vental यह रहा posterior तो हमें देख रहा है dorsal gene के cases में हम देखते हैं कि dorsal and vental में काम कैसे कैसे चल रहा है यह dorsal and vental axis कैसे बनता है तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं dorsal axis की तो इसके एक बहुत बड़ी सी signaling है ठीक है लेकिन signaling को उतना detail में पढ़ने की जरूरत नहीं है आप normal basis पर यह देख सकते हो कि dorsal and vental axis की हम बात कर रहे हैं तो यहां पर हम कुछ जीन के बारे में बात कर लेते हैं कि dorsal बनाने वाले जीन का नाम क्या होता है यह दो का नाम होता है गारकन टॉर्पीडो cactus ओके ये सारे के सारे जो genes होते हैं वो dorsal axis बनाते हैं लेकिन जब हम बात करते हैं ventral axis की तो ventral axis बनाने वाले बहुत सारे gene है बहुत सारे जिन में से एक measure gene होता है जिसका खुद का नाम होता है dorsal वो dorsal खुद एक gene है जो की बाद में protein में convert होता है और वो vental axis बनाता है अब ये काम कैसे करते हैं अगर हम मैं बात करूँ आपसे तो सीधी सी बात है dorsal axis बनाने के लिए माल लीजे dorsal axis कहां चलता है dorsal axis जहां पर dorsal future dorsal side बनने वाला होगा वहां पर इसकी signaling चलती है तो होता क्या है actual में जो area dorsal में बदलने वाला है यहाँ पर मैं already लिख दे रही हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो कि हम उस side की बात करें उस cell की बात करें जो की dorsal बनेगा यानि back side की बात करें तो dorsal side में क्या होता है garkal ligand की तरह काम करता है garkal ligand की तरह काम करके bind कर जाता है torpedo से और इन दोनों का origin maternal होता है यानि यह mother side से produce होते है garkal present रहता है उस side में and torpedo present रहता है that is follicle cells में somatic follicle cells में present रहता है जब यह दोनों bind करते हैं और इन दोनों की binding की वज़े से क्या होता है that is dorsal बनाने का signaling शुरू हो जाता है और साथ ही साथ क्या करते है vental बनाने की signaling को यह inhibit कर देते है इसलिए dorsal side dorsal में बनता है vental axis में नहीं बनता है लेकिन जब हम बात करते है vental axis की यानि जहां पे vental बनेगा उधर क्या signaling चल रहा है तो vental area में बहुत सारे genes होते हैं लेकिन क्या होता है कि vental area में भी torpedo नाम की receptor प्रेजेंट तो होता है वहाँ पे लेकिन गारकन नहीं होता है तो vental area में क्या होता है नो गारकन नो गारकन नो गारकन मिन्स नो टॉर्पीडो activation नो टॉर्पीडो activation कर आँ मतलब क्या होया जब यहां पर torpedo का activation नहीं है मतलब dorsal बनाने वाले जीन और pathway को यहां पर inhibit कर दिया गया है राइट क्योंकि हम बात ही कर रहे हैं वेंटल एडिया की और साथ ही साथ क्या किया गया है इसकी वज़े से क्योंकि torpedo अक्टिवेट नहीं हुआ है जिसकी वज़े से वेंट्रल एक्सेस बनाने वाले जीन अक्टिवेट हो जाते हैं प्योंकि अगर torpedo एक्टिव रहेगा तो उसका फेट होता है कि वो dorsal बनाएगा तो जब वो अक्टिवेट ही नहीं हुआ है यानि गारकन और torpedo का जब कोई आक्टिवेशन ही नहीं है तो क्या होगा वेंटल एक्सेस बनेगा अब यह वेंटल एक्सेस बनने पर क्या होता है अक्च्वल में यह देखा जाता है यह जो मैंने कैक्टस की आपकी बात की यह कैक्टस क्या करता है साइटोसॉलिक एरिया में साइटोसल में क्या करता है, क्याक्टस ये डॉर्सल को पकड़ के रखता है ठीक है? और ये ठूरू आउट देखा जाता है और मैं बात करें फटलाइजिशन की बात की कि हम एम्ब्रियो का डॉर्सल वेंडल एक्सिस की बात कर रहे हैं तो dorsal को cytosolic area में cactus इसको पकड़ के रखता है तो cactus का क्या जरूरी है कि cactus को फॉस्फोरालिट कर देगा तो dorsal को वो छोड़ देगा तो dorsal protein that is nucleus में enter करके vental बनाने वाले सारे genes का activation कर देता है तो यहाँ पे vental area में क्या हो रहा है vental area में क्या होता है कि जो vental axis बनता है तो यहाँ पे एक signaling चलती है उस signaling में बहुत सारे proteases activate होते हैं और उसी signaling में kinase भी activate होता है kinase का नाम होता है यहाँ पे पहले यह kinase क्या करता है यह kinase cactus को phosphorylate कर देता है cactus के उपर phosphate को add कर देता है cactus के उपर phosphate add होने के बाद क्या होता है cactus का degradation हो जाता है cactus का हो गया degradation इसके बाद क्या हो जाएगा इसके बाद जो है that is dorsal free हो जाता है dorsal free हो क्या करता है यह चला जाता है nucleus के अंदर nucleus के अंदर यह ऐसे gene का transcription करवाता है जो की उस area को ventral axis में change कर देगा transcription of ventral axis gene तो इस डंग से चलता है और इस तरीके से एक drosophila का that is dorsal area यानि अगर हम ये कहें this is a head area, this is a tail area यानि this is an anterior area this is a posterior area, this is a dorsal, this is a ventral ये कल को back बनेगा तो इस back वाले एरिया को बनाने के लिए ये signaling चलती है और ये belly वाले एरिया को बनाने के लिए ये वाली signaling चलती है तो जो area that is future में ventral बनेगा वहाँ पर ये काम चल रहा होता है और यहाँ पर activate कौन हो रखा है यहाँ पर activate रहता है dorsal, dorsal के साथ साथ और भी बहुत से यहाँ पर जीन्स होते हैं जो की participate करते हैं और इस तरीके से सारा का सारा आपको देखने को मिलता है कि signaling चलती कैसे है although signaling थोरी सी complex है लेकि मैंने आपको simplified version में समझाने की कोशिश की है वो भी इसलिए क्योंकि अभी तक जो मैंने paper देखा है उसमें इतना detail में नहीं दिया गया है तो I think वो torture हो जाएगा आपके उपर अगर मैं उतनी सारे genes को लेकर चलूंगी तो लेकिन अगर आपने CSR point of view से पढ़ा है तो I think आपके पास basic थोड़ा बहुत idea होगा आप उसको काम चला सकते हैं और यह नहीं पढ़ा है उनके लिए भी कोई दिक्कत नहीं है इतना काफी होगा because अभी तक उतनी detail basis पर question नहीं है तो there is a no use of you know going in that much of detail बस याद रगना है कि torpedo and garkon का यहाँ पर maternal origin होता है ठीक है गarkon oocyte में stored होता है and torpedo somatic follicle cells में होता है अगर हम बात करें कि अगर इनमें mutation हो जाए right इनमें अगर mutation हो जाए तो क्या देखा तब क्या होगा तो mutation case की अगर हम बात करते हैं माल लेते हैं पहले mutation case की हम बात करते हैं कि garkon जो है garkon mutate हो गया तो garkon mutate होगा तो क्या होगा that is no dorsal axis और अगर dorsal axis नहीं होगा तो very always हम क्या कहेंगे embryo जो है वो क्या हो गया है वो ventralized हो गया है उसमें सिर्फ और सिफ ventral axis ही बनेगा डorsal axis बनेगा ही नहीं similarly अगर हम बात करते हैं अगर torpedo का mutation हो गया तब क्या होगा again उपर वाला ही condition no dorsal axis सारा का सारा embryo ventralized हो जाएगा क्योंकि दोनों का ही काम एक ही था थर्ड बात करते हैं अगर cactus sorry cactus नहीं dorsal अगर dorsal प्रेजेंट रहेगा सारे cell में dorsal present in all cell अगर सारे cell के nucleus में dorsal present रहेगा तो हम क्या कहेंगे वो particular embryo सिर्फ और सिर्फ और ventralized हो जाएगा right ventralized embryo हो जाएगा next अगर हम बात करते हैं कि in case अगर dorsal का mutation हो गया dorsal mutated तो very obvious अगर dorsal mutate हो गया तो क्या यह ventral बना पाएगा नहीं बना पाएगा तो क्या बनेगा तब बनेगा dorsal तब बनेगा dorsal axis no ventral axis नहीं बनेगा यह embryo क्या हो जाएगा dorsalized हो जाएगा इसले इनके नाम इतने जादा unique क्यों है because इन सबका discovery इनके mutation case में हुआ है तो देखिए dorsal का नाम dorsal है लेकिन अपने white type condition में यह ventral axis बनाता है लेकिन जब mutate हो जाता है तब यह dorsal axis बनाता है इसलिए इनका discovery ही इनके mutant condition में हो रखा है याद रखेगा यहां से दो important fact कि garken गarken उस site में present रहता है और जो torpedo है यह somatic follicle cell में और अगर garken और torpedo दोनों में से किसी में भी maternal deficiency हुई mother side से ही deficiency हो गई तो very obvious उस particular embryo में that is dorsal axis नहीं बनेगा तो यह था mutation case regarding the dorsal vental axis next video में हम बात करेंगे कि total gap genes थे because आज में जो हमने देखा यह sari that is your dorsal gargan torpedo यह सब maternal genes थी थी तो bicoid and hunchback bicoid hunchback, nanos, caudal वह सब to maternal genes थी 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 साथ-साथ में यह जो genes थी वह भी maternal genes थी थी तो आज हमने सिर्फ उस maternal genes का concept clear किया कल जो है हम zygotic genes का exist देख लेंगे कि zygotic genes कैसे काम करती है और segmentation कैसे create करती है so thank you so much everyone and keep learning तो mainly हम यह देख चुके हैं कि polarity कैसे set होती है polarity का मतलब होता है कि कहां से head area बनेगा कहां से tail बनेगा कहां से back कहां से ventral portion बनेगा इसे हम कहते हैं dv and ap axis ठीक है यह हम देख चुके हैं कि हमने यह देखा था कि maternal genes mRNA form में stored रहती है और that is जब fertilization हो जाता है तब वो protein form में change हो जाती है इसके बाद activation होता है gap genes का make sure gap genes को maternal genes ही activate करती है कुछ maternal genes होती है जो कि gap gene का activation करती है gap genes का का काम क्या होता है जो initial segmentation होता है उसे start करना यहां पे और gap genes का अगर आप नाम देखना चाहें तो it is a croupal, nips, giant, hunchback, tailless, hunch bean, button head, empty sphericals and ortho denticles जिन में से हम चार genes को measure तरीके से यहां पर देखेंगे कि इनका expression कहां कहां पर होता है तो make sure हम इस stage की बात कर रहे हैं कि यह जो segmentation होता है roughly basis पे आपको एक 5 mega area दिखेगा वो segmentation शुरू कैसे होता है so that is why we are starting with the gap gene expression तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो यह रहा anterior area यह रहा posterior area अगर मैं anterior area की बात करती हूँ तो यहां पर express होने वाली जो genes होती हैं वो हैं that is your hunchback anterior area में hunchback express होता है hunchback जो एक्सप्रेस होता है तो वो यहां पर that is दो काम करता है एक तो anterior area में express होने वाला giant नाम का gap genes को वो activate करता है साथ ही साथ यह एक और gene को यहां पर inhibit करता है जिसका नाम होता है कृपल ओके इतना ही नहीं यह एक और gene को यहां inhibit करता है जिसका नाम होता है that is nips तो यह actual में hunchback ऐसे काम करता है जिसकी वज़े से आप देख सकते हैं giant का expression जहां होना चाहिए वहां पर हो रहा है nips इस area में express नहीं करता है okay nips जो है actual में posterior area में express करता है तो इस डंग से इसका mainly action देखा जाता है तो अगर मैं आपको एक wild type drosophila बना कर बताओं तो कौन सी genes कहां कहां express करती है यह यहां से जानने में आपको help मिल जाएगी make sure यह जो यहां diagram देके रखा है वो यह नहीं बताया है कि expression कैसे कैसे होता है यह बतायागे कि expression कैसे कैसे हो सकता है लेकिन wild type में actual में expression ऐसे नहीं होता है actual में expression wild type में ऐसे होता है कि hunchback यहां पर express किया इसके बाद जो है यहाँ पर उसने giant को express करवाया बीच में croupal activate होता है after that nips activate होता है फिर giant activate होता है and tail less activate होता है यह है actual में expression का pattern यह जो यहाँ आपको बता के रखा है वो इस तरीके से बता है कि जिसे कि tail less gene यह terminal area में भी express हो सकती है और यह anterior area में भी हो सकती है लेकिन कुछ ऐसे factor होता है जो इसको anterior area में express नहीं होने देते हैं जैसे कि nips यहाँ भी express हो सकता है यहाँ भी express हो सकता है लेकिन हो नहीं पाता है यह सिफ posterior area में express हो पाता है और ऐसा क्यों है क्योंकि anterior area में hunchback present है हंच बैक को किस ने अक्टिवेट किया होता है BCD ने that is bicoid ने अक्टिवेट किया होता है तो bicoid हंच बैक को अक्टिवेट करने के बाद हंच बैक क्या करता है जाइंट को एंटिरियर एरिया की जाइंट को अक्टिवेट करता है make sure there is a two type of giant here एक anterior एक posterior तो anterior area के giant को यहाँ पर inhibit कर देता है anterior area में जो sorry anterior area में joint है उसको activate कर देता है croupal जो कि anterior area में express होड़ा है लेकिन वो posterior वाला gene है उसको sorry croupal जो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह blue color में okay fine यह middle वाला कि हम बात करें this is a croupal croupal को जो है hunchback inhibit करता है nips को या करता है nips जो कि यहां पर posterior area में express हो सकता है उसको यह inhibit करता है ताकि anterior area में यह express ना हो इतना ही नहीं hunchback की एक और कहानी है कि अगर hunchback का concentration बहुत ज़्यादा high है तो अपने high concentration में यह kruple को inhibit करता है लेकिन अगर इसका concentration अपरोक्स आप कह सकते हो 50% है या 50% से थोड़ा सा कम है तो तब क्या करता है यह kruple को activate करने का काम करता है यह concentration ज़्यादा रहेगा तभी यह kruple को inhibit कर सकता है और दरवाइस यह activate करता है तो वही चीज़ें यहां पर लिखी गई है देखिए कि BCD activate होता है तो hunchback को activate कर देता है hunchback को activate करने के बाद देखा यह जाता है कि hunchback जो है nips को यहां पर that is inhibit करता है और nips भी hunchback को inhibit करता है that is why hunchback कभी भी आपको posterior area में देखने को नहीं गिलेगा and this is a posterior posterior gene होता है यह ठीक है hunchback कैसा होता है? hunchback anterior gene है croupal जो है middle में present रहता है और इनकी sign देखिए आपको आराम से समझ में आएगा कि hunchback ज़्यादा concentration में है तो कृपल को activate करेगा कम concentration में है तो inhibit करेगा similarly कृपल की अगर हम बात करें तो कृपल का giant के साथ inhibition कैसा होता है that is mutual inhibition होता है croupal और giant एक दूसरे को inhibit करते है और tailless tailless last में present रहता है जहां tailless रहता है वहाँ पे वो nips और giant दोनों को inhibit करके रखता है साथ ही साथ posterior area में जो भी gene express हो रहे है वो किसकी वज़े से हो रहे है आप जीन्स मैटनल जीन्स की हेल्प से अक्टिवेट होती है बिगाज आप देख सकते हैं BCD and caudal यह दोनों की दोनों मैटनल जीन्स है और इनके अक्टिवेशन के बाद ही यह जो जीन्स आपको दिख रहे हैं आप पर वो सारी के सारी जीन्स ग्याप जीन्स हैं जो की अक्टिवेट हो रही है make sure hunchback दोनों में आता है that is maternal genes and gap genes दोनों का ही वो पाट है तो इस डंक से हमने देखा की activation कैसे हो रहा तो अगर एक ग्राफिकल फॉर्म लेते हैं इस तरीके से तो अगर मैं कहूं की that is your hunchback कैसे express हो रहा है तो hunchback का expression कुछ ऐसे होता है okay that is anterior area में this is a anterior area okay और जब hunchback का expression होता है तो यहीं पर जो है that is giant का भी expression हो रहा होता है ठीके this is a giant this is a hunchback okay फिर यहां से शुरू हो जाता है middle वाला area अब middle वाले area में आपको पता है कि middle वाले area में कौन express करेगा middle वाले area में आप कह सकते हो that will be expression of grouple middle वाले area में grouple काम करता है and after that जो posterior area होगा posterior area में आपको देखने को मिलेगा that is यह रहेगा nips and after that यहां पे रहेगा that is giant giant के साथ आप यहां पे tail list को भी consider कर सकती है consider कर सकते हैं तो यह हो गया posterior area तो इस डंग से expression होता है यहां जो मैंने बताया है wild type का अपको वही consider करना है this is a anterior area, this is a posterior area तो अगर मैं posterior gap gene कहूँ तो मैं nips, giant and tail list का नाम लोगी और अगर मैं anterior gap gene कहूँ तो मैं hunchback and giant का नाम लोगी middle में जो रहता है that is a croupal make sure अगर यह absent रहते हैं अगर इनमें mutation हो जाएं तो drosophila की body में segments नहीं देखे जाते हैं पूरे के पूरे gap आजाते हैं and hence the name has been given that is the gap gene क्यूंकि अगर इनमें mutation आता है तो drosophila की body में gaps create हो जाते हैं क्यूंकि जो starting का segmentation है वो कौन क्रेट कर रहा है वो gap gene ही create कर रही है okay next gene जो आती है that is a pair rule genes pair rule genes का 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 म क्या होता है pair rule genes का का म होता है pair में express होना alternative basis पे इसलिए जब यह genes activate होती है तो यह like zebra के body पे जिसे stripes होते हैं बिल्कुल वैसा ही stripes ही है that is drosophila की body पे बनाती है तो drosophila की body में जो segments create होते हैं उनको और further divide के जाता है that is para segments में drosophila की body में जो para segments पाय जाते हैं वो total होते है 14 para segments okay तो you can see कि यहां पे 14 para segments बना दिये गहें अगर आप इनको count करते हैं तो लग बग आपको total 14 मिलेंगे अब इस 14 में क्या होता है कुछ odd number of bands है कुछ even number of bands है तो pair rule jeans में अगर हम jeans का नाम देखे तो you can see here कि hairy even skipped runt उसके बाद फूसी टराजू, odd skipped, odd paired, sloppy paired and paired यह सब नाम हो गए that is pair rule jeans के जिन में से जो primary basis पे काम करेंगी jeans वो होती है even skipped and Fusitrazo तो हम इसको बहुत जादा detail में discuss करने का कोई फाइदा नहीं है because gate उतरे detail में जाता ही नहीं gate जो है, जो primary genes होती है उन्हीं पर ही सिर्फ focus करता है तो हम यह देखेंगे कि even skip and Fusitrazo express कैसे करते है even skip कहां express करता है even skip का color match किजिए even skip express कर रहा है odd number वाले stripes में and Fusitrazo कहां express कर रहा है even number में चीक है इसलिए अगर आप देखते हैं तो इधर है even, odd, odd, odd इन सब में even skip नाम का gene express होता है जो कि एक type का pair rule genes है और Fusitrazo कहां होता है that is even number में होता है even skip genes odd number में express हो रहा है odd stripes में express हो रहा है and Fusitrazo even number stripes का उसमें express हो रहा है तो hence क्या होता है यह alternative basis पे खुद को express कर रहे होते हैं अब इसलिए कहा जाता है कि अगर इन में mutation हो जाए ना तो alternative segments delete हो जाते हैं यानि suppose कीजिए कि even skip में mutation हो गया तो कौन-कौन delete हो जाएगा अगर मैं आपको ऐसे बताऊ even skip gene में अगर mutation हो जाएगा तो यह delete हो जाएगा यह भी यह देखिए जो gray वाले हैं वह यहां से delete हो जाएगा तो इस जंग सी zebra stripes पनता है और mutation होने पर alternative segments होते हैं वह यहां से हट जाते हैं तो यह जो बाकी के बाकी सारी genes है ना वह सारे parasegments में express कर रहे होते हैं लेकिन देखा जाते हैं parasegments में भी particular area है जहां पर यह express करते हैं ऐसा नहीं कि एक parasegments में सभी जगह express करो कुछ कुछ area होती है जहां पर यह express करते हैं लेकिन लगबग सारे ही segments में as well as parasegments में इनका expression देखा जाता है तो pair rule genes का काम ही इसलिए है क्योंकि pair में express होती है एक even में हो रहा है तो दूसरा odd में पहला वाला फिर से even में फिर odd में तो pair में express होने के कारे इनको नाम देजाता है pair rule genes ओके next is the segment polarity genes segment polarity genes का काम क्या होता है साफ साफ तरीके से देखा जाए तो यहां से अगर मैं यह कहूं कि this is a one parasegments right तो यह anterior है इसका भी posterior है तो यह anterior posterior axis को यानि para segment oblique segment के anterior posterior axis को बताने का काम कौन करता है segment polarity genes करते हैं अभी segment polarity genes है यह करते कैसे हैं तो there are some genes जिसकों कि हमने segment polarity genes का था नाम अगर आपको याद ना होता है मैं दुबारा से दिखा देती हूं see this wingless, cubiters, interruptus, patch, ingrained, hedgehog, armadillo, gooseberry, fused and pangolin यही सारी genes यहाँ पे भी काम करती हैं see अगर मैं बात करूं ingrained का तो ingrained कहां कहां express होता है और कौन से चीजह बताता है ingrained का काम होता है यह actual में that is anterior anterior portion बताता है किसका para segment का साथ ही साथ यह posterior axis बताता है segment का segment को further or divide के जता है para segment में तो para segment का anterior axis कौन सा है जहां पे ingrained express होता है anterior section बन जाता है and posterior section बन जाता है that is segments का posterior section कौन सा होगा जहां ingrained present होगा और para segment में anterior portion कौन सा होगा जहां पे ingrained present होगा तो आप यह कह सकते हो कि इन ग्रेल जो है पैर सेग्मेंट का एंटिरियर बनाता है और सेग्मेंट का पोस्टिरियर एक्सेस बनाता है ठीक है और इसके जो अपोजिट एक्सेस होते हैं वो कौन बनाता है वो बनाता है ताट इस विंग लेस तो यह दो जीन्स मिलकर काम करती ह signaling करके कैसे देखते हैं तो यह वाला एक area जो cell का है ये सारा का area यहां से लेकर यहां तक एक segment है ठीक है और इसमें cells है यह cells क्या होती है adjacent तरीके से आसपास एक दूसरे के होती है जैसे कि यह वाली cell है इसके अंदर यह wingless secrete करेगी और यह वाली cell in grail containing cell होती है तो wingless cell जो है starting में सबसे पहले wingless protein का secretion करती है wingless protein का जो receptor है वो present होता है ingrained वाले cell के surface के उपर ये ingrained containing cell होता है तो इसके surface के उपर receptor present है जिसका नाम है freezer freezer is a receptor of wingless protein ये wingless protein freezer से आके bind करती है freezer क्या करता है signaling molecule के तौर पे I mean उसे signaling start करने के तौर पे ये disheveled नाम के protein को activate करता है disheveled protein GSK3 जैसे काम कर रहा एक protein होता है जिसे हम बोलते हैं ZW3 जो की drosophila में पाया जाता है उसे ये inhibit करता है इसके inhibit करने की वज़े से beta catanine activate हो जाता है क्योंकि GSK3 ने beta catanine को inhibit कर कर रखा था तो beta catanine जैसे जैसे काम कर रहा है ZW3 को inhibit कर देता है disheveled जिसके वज़े से beta catanine activate हो जाता है beta catanine फिर जो है nucleus के अंदर enter करता है और वहां पे वो hedgehog नाम के factor का activation कर वाता है hedgehog यहां से that is secret होता है I mean to say express होता है और release जाता है make sure hedgehog is a paracrine factor और यह जो wingless था यह भी paracrine factor था तो paracrine factor में में ही देखा जाता है कि जो दो cells cross proximity में होती है उनही के बीच में action होता है तो यहां से जो hedgehog produce हुआ अब यह देखा जाता है कि hedgehog का receptor wingless containing cell के ऊपर प्रेजेंट रहता है तो वो जो है जाकर hedgehogs bind करता है अपने receptor से जिसका नाम है patch patch का एक binding partner होता है that is smoothen जैसी patch से आकर hedgehog bind होता है smoothen activate हो जाता है smoothen activate होके cubitus interruptus नाम के factor को activate करता है जो कि यहां पे transcription activator की तरह काम करता है cubitus interruptus फिर nucleus के अंदर enter करता है वो wingless protein का secretion करता है wingless protein का secretion करने के बाद I mean उसे expression करता है फिर wingless protein का expression होता है उसके बाद wingless protein एक बड़ express हो जाता है as because wingless protein is a secreted molecule तो यह protein बाहर निकल जाती है और फिर से ही cycle चलना शुरू हो जाएगा और इसी तरीके से जो cell wingless express कर रही है वो cell कोई और excess बनाती है और जो cell ingrained express कर रही है वो cell para segment का anterior and segment का posterior बनाती है और इस तरीके से यह सारा signaling चलता है अगर यहां पर general basis पर देखा जा तो यहां हो क्या रहा है कि जो चीज ingrained cell produce कर रही है वो factor या वो signal molecule जाकर bind कर रहा है that is your wingless containing cell के उपर और जो factor या signaling molecule wingless containing cell produce कर रही है वो factor जाकर bind हो रहा है ingrained containing cell के surface के उपर यानि जो चीज A को चाहिए वो B के surface के उपर है और जो B को चाहिए वो A के cell के surface के उपर है और इसलिए इनके बीच में positive feedback loop चल रहा है इस cell के transcription के लिए यह produce कर रहा है protein और इसके लिए यह produce कर रहा है और इस तरीके से यह आपस में activate करते रहते हैं और hence polarity देते हैं अगर मैं कहूं यहां पर कौन कौन से चीज़ें कैसे कैसे काम कर रही है तो wingless एक secreted molecule के तरह काम कर रहा है ingrained एक nuclear protein है that is transcription factor है patch receptor जो present है कहां पर? that is patch receptor present होता है wingless containing cell के उपर यह hedgehog का receptor होता है hedgehog एक paracrine factor है एक signaling molecule की तरह काम करता है freezer receptor जो है it is present on the ingrained containing cell and it is a receptor of the wingless protein wingless protein हमारे अंदर जो WNT protein पाया जाता है WNT protein जैसा काम करने वाला ही protein होता है wingless protein जो की drosophila में पाया जाता है ingrained expressing cell produce the hedgehog protein और ingrained expressing cell जो होता है वही hedgehog protein को भी secret करता है एक और चीज यहाँ पे यहाँ पे जो beta catinin है actual में drosophila के अंदर beta catinin जिसे काम कर रहे हुए molecule को हम armadillo कहते है तो beta catinin is a homolog form of that sorry armadillo is a homolog form of a beta catinin that is in the case of the drosophila और इस गंग से जो है segment polarity gene segments को polarity देती है यानि उनका interior and posterior axis define कर देती है अब इस धंग से हमने देख लिया कि almost segment का सारा काम हो गया segment का काम कौन को किस-किस ने किया gap genes ने किया इसके अलावा pair rule genes ने किया and segment polarity gene ने किया अब सब कुछ बनके ready है everything is ready बस final identity देना बाकि है यह जो final identity होता है यह identity देने का काम करती है homeotic selector genes ठीक है इसे हम home c genes भी कहते हैं और यह genes भी cluster में present होती है पहला cluster का या पहला complex का नाम है antenna pedia complex okay it is a antenna pedia complex और दूसरे का नाम है by thorax complex यह homeotic selector genes में भी दो complex आते हैं antenna pedia complex and by thorax complex antenna pedia complex में आपको देखने को मिलेंगे total past gene labial, proboscopedia, deform, six com reduce and antenna pedia whereas by thorax complex में आपको देखने को मिलेंगे तीन gene that is ultra by thorax abdominal A and abdominal B यह तीन यहाँ पर gene देखने को मिलेंगे लेकिन यह करते क्या क्या है वो भी देख लेते हैं antenna pedia complex में जो labial and deform gene है यह head segment में express होते हैं यहाँ पर यह express होते हैं six com reduce and antenna pedia thoracic segment में एक्सप्रेस होते हैं यहाँ पर and proboscopedia gene मेली adult में काम करता है अगर हम बात करें by thorax की तो ultra by thorax भी कहाँ पर express होता है यहाँ पर express होता है third thoracic segment में and abdominal A and B abdomen के segment को control करते हैं अगर हम और specific basis पे बात करें तो thoracic segment आपको बताया था 3 होते हैं पहली ही slide में बताया था first lecture में T1, T2, T3, T1, T2, T3 तीनों में ही one pair of leg present रहता है, T2 में one pair of leg के अलावा one pair of wings रहता है T3 में one pair of halter रहता है अब देखने को यहां यह मिलता है कि यह जो T1 में है T1 में one pair of leg किसकी वज़े से बनता है यह बनता है 6-com reduce की वज़े से CR की वज़े से T2 में one pair of leg and one pair of wings बनता है antenna peria की वज़े से T3 में one pair of legs and one pair of halter बनता है ultra by thorax की वज़े से और इस धंग से जो है सारा का सारा identity कंट्रोल होता है अगर diagramatically अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो यह एक बहुत ही अच्छा सा diagram है जो कि आप अच्छे से समझ पाऊंगे यह देख सकते हो labial जो है यहां पे express हो रहा है color को match करेंगे इसली समझ में आजाएगा probosypedia यहां पे express हो रहा है deformed यहां पे express हो रहा है sex com reduce देखे यह रहा T1 segment यहां express हो रहा है इसके बाद antenna pedia यह देख सकते हैं this is a T2 segment जहां पे आपको one pair of leg and one pair of wings देखने को मिल रहा है next ubx this is a area जिसे हम कह सकते हैं T3 okay यह है T3 area यहां यहां that is your thoracic segment third area फिर यह रहा abdominal A और यह रहा abdominal B यानि finally जो हमें drosophila देखता है वो drosophila का पुरा का पुरा फिनोटिपिक features किस की वज़े से दिखता है यह in genes की वज़े से दिखता है that is homeotic selected genes this is a final identity of our drosophila तो अभी हमें समझ में आगे कि कौन-कौन से gene final identity कैसे कैसे देती है लेकिन अगर इनमें mutation हो जाए तब क्या होगा तो mutation क्यों study करने से पहले हमें यह देखना पड़ेगा कि यह segments divide कैसे होते हैं मैंने आप मों कहा था कि drosophila की body में total 14 para segments होते हैं जिन में से 8 para segments abdomen बनाते हैं 3 mouth बनाते हैं और 3 thorax बनाते हैं और इसी thorax में से T1, T2, T3 आता है ठीक है तो 14 को हमने divide किया है कितने में 8, 3 and 3 में fine तो mutation के ज़रा देख लेते हैं कि यह कैसे कैसे काम करते हैं अगर हम बात करते हैं antenna peria की तो normal antenna peria का काम क्या होता है कि नाम देखे क्या है antenna peria तो यह actual ने एक normal basis पे कहूँ कि यह body में काम कैसे करता है तो antenna peria हमें पता है कहां express होता है T2 segment पे जहांपे वो दो leg and दो wings को बनाता है तो यह actualness का काम क्या होता है कि antenna का development T2 segment में ना हो और उसकी जिगब पर leg का expression हो यह है इसका wild type function कि यह जो है normal form में antenna की development को T2 segment से नहीं होने देता है वहाँ पर leg को develop करवाता है लेकिन अगर यह mutate हो गया है general basis पर mutate हो गया है तो क्या होगा तब antenna pedia जाकर head area में express कर जाता है और legs का development head से भी होने लगता है ठीक है so antenna pedia express in the head and leg grow on the head in the place of the antenna और उस area से जो है head का development शुरू हो जाता है next आता है अगर यह mutation recessive nature का है तो क्या होगा तो अगर यह mutation recessive nature का है तो antenna pedia का expression fail हो जाता है antenna pedia T2 segment में express नहीं कर पाता है and hence T2 segment से legs की जगब पर antenna का formation हो जाता है यानि अब T2 segment में antenna form होता हुआ दिखेगा instead of leg अगर यह mutation recessive condition का है यह mutation एक general basis था जिसमें antenna pedia जो है किसी और area में express कर रहा था लेकिन यहाँ पर recessive mutation में antenna pedia it failed to express तो यह होगे यह यहाँ पर देख सकते है this is a picture जहाँ पर drosophila के head पे जो है अब अब अगर हम बात करें UBX की that is ultra by thorax की तब क्या होता है अगर अगर हमें normally पता है कि UBX gene T3 segment में express करता है वहाँ पर one pair of leg and one pair of halter बनाता है halter balancer की तरह काम करते हैं जो flies को properly that is जब वह फ्लाइट लेडी होती है तब उसको help करते है that is fly करने में properly help करते है तो UBX gene का काम था one pair of leg banana and one pair of halter banana जब UBX gene का mutation होता है T3 segment में तो यह देखा जाता है कि T3 segment जो है T2 segment में convert हो जाता है यानि हम drosophila की body में दो-दो T2 segment पाए जाएंगे और hence जितना phenotype T2 segment में होता है वो सारा का सारा phenotype जो है वो duplicated T2 segment जो है वहाँ पे भी देखा जाएगा यानि अब drosophila की body में total 4 wings देखे जाएंगे ठीक है क्यों? क्योंकि wings का formation mainly T2 segment में हो जाता है लेकिन T2 segment तो यहाँ पे duplicate हो गया क्योंकि इस drosophila की body में T3 segment पाया ही नहीं जाता है और as a result of that इसमें लगबग 4 wings पाया जाते हैं जिसे हम बोलते हैं duplication of wings अगर UBX gene का overexpression होगा तब क्या होता है? overexpression के time पे 4 haltears देखे जाते हैं अगर हम abdominal A and abdominal B को as well as UBX मतलब bithorex complex को total अगर कहा जाए हमने mutation cases देखे हैं कि यह काम कैसे करते हैं, okay? so with this we are done with the drosophila portion दो class में हमने complete कर लिया है